गुरुकुल कांगरी सम विश्वविद्धाले हरी द्वार पुछ सिक्षा के मामले में देश की चुनिंदा विश्वविद्धाले में गिना जाता है पूरे इस भारत वर्ष में धेर सारे ऐसे कालेज हैं जहाँ पर बीशयों में सीट की संक्या भरती नहीं और इस कुरोना काल में किसी विश्विद्धाले और कालेज में नए कुर्स सरकार नहीं दे रही है ऐसे विश्वत परिश्वती में जब कुरोना का संक्रवन फैला हो ब्लैक फंगस का संक्रवन फैला हो कंडाइडा का संक्रिवन फैला हो वहां गुरकुर कांगडी विस्विद्याले में सिरीटों की संख्या बढ़ाया जाना भी फार्मा के लिए और यह फार्मा एक नया विशय चलाने के लिए देना हमारे विस्विद्याले के लिए बहुत बड़ी उपलब्धी है और हम समके लिए बहुत गवरों की बात है क्योंकि यहां पर जो यह पूरा हिमालाई छेत्र है जड़ी मुटियां पूरे हिंदुस्तान में सब से ज़्यादा ही पाई जाती है इसी अस्थान पर अथरवेद की सरचना हुई पर यहीं आगे बढ़ने के पूरे चांसेस उनको रहेंगे और इसी के साथ एंफार्मा करने के साथ ही वो पीएजडी के लिए रिसर्च के लिए भी वो योग्यों हो जाएंगे सक्षम हो जाएंगे तो यह समझे कि वो डिप्लोमा से लेकर कि या भी फार्मा से लेकर के पीएजडी तक अपना सम्यक रूप से अध्यन कर सकता है और यहां से एक कम्प्रीट दिग्री लेकर के जा सकता है इसलिए हम कह सकते हैं कि यह हरिद्वार विशेसकर उत्राखन राज के लिए भी एक बड़ी बात है कि आज गुर्पू कांगरी और रुष्य विद्यले खुशी की बात है और हमें इस गर्व है अपने डिपार्टमेंट पे अपने युनिवर्सिटी पे और हुआ की कोर्स बहुत इंपोर्टेंट है बहुत इस्टुडेंट्स के लिए बहुत उपयोगी है समाज के लिए बहुत जुरूरी है इस कोर्स में मेडिकल साइन्स और जनरल बेसिक साइन्स और इन सब का समन्वेय है और इसकी आज के समय में बहुत जरूरत है और यह कोर्स आने से हमारे युनिवर्शिटी का भी आगे नाम बढ़ रहा है और हमें नए छात्रों को और आगे शिक्साद देने का मौका मिलेगा जो हमारे भी फार्मा के श्टूडेंट है वो आगे एम फार्मा में जाएंगे और उनके आगे परगती के रास्ते खुलेंगे तो मेरी यही सुपकामना है कि हम और अच्छे से करेंगे और फर्दर अपने बच्चों को आगे बढ़ाएंगे और हमारे श्टूडेंट यहां से पढ़के जाके बाहर नैस राष्टी और अंतराष्टी लेवल पर अच्छा काम करें यह हमारी ऐसी इच्छा है और श्टूडेंट के लिए भी सुपकामना है